कि उता नज़ीए नहीं सर्पीशारी आजाब साफ अधाड शाब थोड़ा साफ पीशे रही थोड़ा सा पीशे बहुत दूर से खर रुख रहु हूं अपने तेनु साथियों का इंडू। मेरे बाइं ताइफ तरफ से गुलाम हमद मीर साथ हैं जो PCC प्रेजिडंट हैं, एक्स मिनिस्टर हैं और मेरे ताइं साइड तारचेंजी हैं जमू से ये एक्स डिप्टी सेम रहे हैं कांगर्स की तरफ से तो आज जो मिटिंग हुई और हम तीनों ने जो कांगर्स की तरफ से जो बात की हैं, बहुत सारी चीजें हमने बताई कि किस तरह से स्टेट डिजॉलू हुई है, वो नहीं होनी चाहिए थी, एलेक्टेड रेपेसेंटेट यूज थे, उन से पूछे बगहर किया गया, लेकिन अंत में वो तमाम चीज़ों के कहने के बाद, हमने पांच बड थी कि स्टेट हुड जल्दी देना चाहिए, हम लोग ने ये बताया है कि बाई, सदन के अंदर, ग्रेह मंतरी जी ने भी अपायमिस ने भी, या आश्वासन दिलाया था हमको, कि हम स्टेट हुड बाहल करेंगे एक समय पे, तो हम लोग ने कहा कि अब समय तो आ गया है, सब अलेक्शन वगेरा होगे, बी डी सी, डी डी सी, अलेक्शन होगे, और अभी शांती भी है, सेज़ फायर भी है, बॉर्डर भी शांत है, तो इस से ज़्यादा कोई अनकूल समय नहीं हो सकता स्टेट हुड गरांट करने के लिए, ये हमारा माँग, हम लोग ने ये भी माँ की कि आप कहते हैं कि लोग तंतर को मजबूत करना है, अब आपने पंचायद के अलेक्शन किये, जिला परशद के अलेक्शन किये, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि विधान सबा नहों, वह इसलिए विधान सबा के अलेक्शन भी तुरंट करना चाहिए, डिमोक्रिसी को बहल करना चाहें तीसरी चीज़ हमने बताई कि बहुत बड़े जमाने से हमारे डुमोसाइल इस्टोरिकली डुमोसाइल रूल्स थे जमीन का तो हमारे महराजा के जमाने से था उनीसो पच्चीस के जमाने से और बाद में नोकरी का भी था तो केंद्रिय सरकार को ये गारंटी देने चाहिए कि वो भी जब बिल लाएगी तो उसके साथ हमारे जमीन की गारंटी और जो लोकल मुलाजम है आईएस आईपियस अब वो तो आते रहेंगे तो हर स्टेट में हैं वहां भी आते रहेंगे लेकिन जो एमप्लाइमेंट की अभी तक हमारे साथ एक सुईदा थी वो सुईदा की गारंटी देनी चाहिए फिर हमने का कश्मीरी पंड़स जो हैं पिछले तीन तीस साल से वो बाहर हैं बहुत सारे जमू में भी हैं कश्मीर में भी हैं कुछ लेकिन अधिक तर बहुत बड़ी संख्या जो है वो बाहर है ये हमारी मौलिक डिवटी हैं सरकार की तो बनती बनती है लेकिन जमू कश्मीर के हर एक राजनेतिक दल और नेता की ये मौलिक जमादारी है कि वो कश्मीर के पंड़तों को वापस लाएं और उनके रिहेबिलिटेशन में जो भी हम से हो सकेगी सरकार की साहिता करें मदद करें कि वो कश्मीरी पंड़त वापस कश्मीर में आ जाएं और पांचमा पॉइंट था कि जिस वकत पांच अगस्त को स्टेट के दो हिसे किये गए और डाउन ग्रीट किया गया उस से पहले और उसके बाद भी हजारों की तैदाद में पुलिटिकल प्रिजनर्स थे वरकर्स थे सोचल अगनाइशन के लोग थे तो उन मेंसे हम मिलिटन्स की बात नहीं करते हैं छोड़ दें की लेकिन इस तरह से जो राजनीती से जुड़े हुए लोग है पुलिटिकल क्षिए बड़े मुदे हमारे सरकार की तरफ से टेंटा अपके सामने रख गया था उस पर क्या इसलिए और डिसकेशन था जो हमारा पहले हमने शुरू उसमें शुरू हमें लेकिया था पहले स्पीकर थे काम लिसकी तरफ से तो आम लोगों ने पहले बताया आजंडाउन् अधिक तर लोगों ने कहा कि वह सुप्रीम कोड़ के निदने का फैसला अधिक पार्टी उन्हें का मामला हो चाहिए प्रधान मंत्री ने कोई अस्वासन दिया आप लोगों को ग्रह मंत्री परधान मंत्री सी से पहले बोलें और उन्होंने कहा कि हम वचनबद हैं स्टेट देने के लिए लेकिन पहले डिलिमिटेशन हो अलक्षन भी हो जाएंगे अलक्षन भी का हम वचनबद हैं और स्टेट हुड़ देने के भी वचनबद हैं तो खाली उन्होंने कहा कि सिर्फ ये इसका इंतजार है औ कोविड की वज़ा से हो नहीं पाया वरना अभी तक डिलिमेंटेशन हो आता हो जाता तो डिलिमेंटेशन खतम हो जाएगी तो हम अलक्षन के भी करवाएंगे और स्टेट हुड भी दे अब हम संतुष उस दिन हो जाएंगे जैस दिन अलक्षन में हो जाएगा और स्टेट आने की को फिए ने कहा और हम लोग ने कहा कि पहले भुलाएं तो नहें कहा कि मेरा बिलकुल पिछले साल से यह वान था कि बिलाऊं लेकिन छूंकि कूड्फ़ था तो कोई इतने लोग को कथे भुलाना अबलके उन्हें वी वह भी कहा कि पॉस्ट कोविड यह सबसे बड़ी मेरे इस हौल में हुई है यह सबसे बड़ी है को विड में तो लेकन एक विंडो निकला तो इस विंडो में हमने बात कि आजाद साब आच ख़बर आई है कि चुनाव आयोग भी जल्दी मुल परिसीमन आयोग जल्दी ही बैठक बुलाएगा सरवदलिये बैठक बैठक तो आप लोग उसका स्वागत करते हैं अगर जल्दी होना चाहिए अगर eliction करना है और नॉर्मल सी बहल करनी है, डिमोकरिसी बहल करनी है, हम चाहते हैं कि तोरण डिमोकरिसी बहल हो जाए, हम लोगों ने ये भी बात रखी कि हम बिरुकरिसी के खिलाफ नहीं है, बिरुकरिसी एक हिस्सा है, डिमोकरिसी का और सरकार का, लेकिन बिरुकरिसी सरकार खुद अपने आप में legislature का काम नहीं कर सकती है मंत्री का काम नहीं कर सकती है तो इसलिए uh bureaucracy हमारे跟你 condition में निरधाद है bureaucracy को क्या करना है और political leadership को क्या करना है जिसको पीम ने स्वेम मांगा कि भाई bureaucracy politician को replace नहीं कर सकती है उनकी एक अलग system है काम करने का और राजना puisquा अलग है तो इसलिए हम लोगों ने कहा है कि अभी इतने साल से चल रहा है तो उसकी वज़ा से लोगों को दिकत आता है क्योंकि जिस तरह से पॉलिटीशन मिलता है लोगों से उस तरह से दो भी रोकरेट नहीं मिलेगा तो महभूमा मुद्व कह रही थी कि तालिबान से अगर बात हो सकती है तो पाकिस्तान से भी बात करनी चाहिए नहीं लोगों ने बता दिया ना नाम लेकर बताया गौर्णर जिसमें हूं बगे सबने बताया कि अगर लगी अच्छा है तो इसी को गौर्णर बनावर स्टेट है और सम si toprait. समझता है बहुत फरक होता नतर में politician quoting सनि ऱहना लेकिन वो एक supplementary चीश थी सब का यह कहना था full full revolt state गाउं होनी चाहिए हमारे भी भी पहली मांग थिए सब ने उस मतिलिका अग्वारत को को ने देखो उसके बार हमने मैंने उचा था अपने क्वेशन में कि उसके बारे में बताना चाहिए लेकिन चूंके लड़ा का क्ले और करगिर का कोई रर्जेंटेट्यू नहीं था तो उसका मतलब यही है कि उस बारे मैं अभी कोई बात नहीं कर दी बलाएं नहीं था कोंग्रेस की जो पांच जबान सब्सक्राइब बाकी और पार्टियां किसनी पार्टियां आप से सहमत थी आपने थोड़ी कहूंगा कौन मेरे सहमत थी अंदर की बात है लेकिन यह मेरे ख्याल में यही इनी के एरिद गरत सब सब चीज थे कोई पहला प्रियार्टी था कोई दूसरा था कोई तीसरा था लेकिन आल्मोस यही पांच चीज थी अफकोर्स सब ने अपने अपने तरीके से हमने अपने तरीके से बात की कांग्रेस ने किया क्या क्या अपने प्रामिस किये थे वो नहीं हुए दूस एंसी ने अपना फारुक साब ने अपना तजर्बा ब कि एक ही स्टेट के लोग हैं तो परसनली एक दूसरे को बहुत मजदीक से जानते हैं और इशू भी सबका एक ही कारण था अब मैं नहीं समझता कि यह जो पांच मुद्दे हम लोगों ने रेज के थे कोई इस पर किसी कोई पार्टी को आपती हो चाहे वो सताधारी पार्टी हो या विपक्ष के लोग किसी ने भी किसी ने बस मैंने बताया नहीं आधिक तर कुछ लोगों ने कहा लेकिन साथ ये भी कहा कि भाई वो कोट में है अदालत में है अजाट साब क्या आगे भी कोई बैठाक होगी इसका कोई समय आज कहा गया कि आने वाले समय में कोई और गूलब एधनाओ